हेलो दोस्तों कैसे है आप नए वीडियो में आपका स्वागत है आज हम साड़ी से स्कर्ट बनाएंगे तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं लेट्स स्टार्ट देखें मेरे पास यहाँ पे एक साड़ी पड़ा था वो यूज नहीं होता था इसके लिए मैंने इसका स्कर्ट बनाएंगे इसके लिए आपको ऐसे स्ट्राइप कट करना है देखें जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ वही साड़ी का मैंने और एक पट्टी कट किया है देखें इस तरह के से साइस अपको स्क्रीन पे दीख रहा होगा इसको इस तरह के से फोल करके आपको स्टीचिंग करना है साड़ी के हमने जो बड़ी पट्टी कट किया था उसको इस तरीके से छोटे पट्टी के साथ प्लेट निकालते समय स्टीच करना है देखिए जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रहे हूँ इसे आपको प्लेट्स बनाना है और सिलाई लगानी है रहे हूँ जाओ जाओ प्लेट लगजाँ के साथ से अखके साथ प्लेट लगज़ी रगानी है पूरा पट्टी सिलाई होने के बाद उसके दोनों बाजु आपसमें जॉइन करना है stitching करके देखिए इस तिरीके से यहाँ पट्टी उपर वाला जॉइन करके हो गया है घखिए ओर एक पट्टी यहाँ पर लेना है हमें वैसे ही और उसी में निकलते समय स्टीच करना है सेकेंड वाला जो पट्टी है उसका आपको लेंथ जादा लेना है ताकि फ्लेर है वो जादा आ जाए सेकेंड वाला पट्टी जॉइंट होने के बाद इस तरह के से दुसके दोनों साइड स्टीच करना है और दोनों साइड स्टीच करते समय अपको थोड़ा सा नीचे वाला पार्ट स्टीच नहीं करना है वहाँ पे हमें तीसरा जो पट्टी है वो अटेच करना है यहाँ पे देखिए हमारा सेकेंड पट्टी भी जॉइंट होके रेडी हो गया है अभी हमें और एक पट्टी लेना है और वैसे ही हमने दूसरा पट्टी जोइन किया है वैसे ही आपको तीसरा पट्टी जोइन करना है और यहाँ पे हमें तीसरे पट्टी की लेंग दूसरे से ज़्यादा लीनी है ताकि फ्लेर है वो और भी अच्छा आ जाए तीनो पट्टी जॉइंट होने के बाद लास्ट वाला जो पट्टी है इसको इस तरीके से फोल करके आपको पूरे राउन में इस पाइपिंग करनी है देखें यहाँ पे अभी हमें इलेस्टिक लगाना है उपर की हिस्से में इलेस्टिक के लिए भी मैंने खर्चा नहीं किया है वो भी मेरे पास पूराने पैंट का जो है वो पड़ा था आप देख सकते हैं पैंड का मैंने बैक बनाया है वो आप मेरे चैनल पर जाके चकाउट कर सकते हैं देखिए इसको ही हम ऐसे ही निकालेंगे इलेस्टिक को हम एक सेप्टी पिन लगा के इस तरह के से अंदर डालेंगे और दुसरे साइड से बाहर निकालेंगे और दोनों साइड आपस में जॉइन कर लेंगे देखिए जैसे के आपको वीडियो में दिख रहा है देखिए गाइस यहाँ पर हमारे स्कॉर्ट का फाइनल लुक बहुत ही बढ़िया लग रहा है क्यूट लग रहा है और इसको हमने तीन लेयर में बनाए तीन स्ट्राइट में और दिखिए इसका लुक है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है साडी से बैतर हम इसे स्कॉर्ट में ज़्यादा कमफटेबल हो सकते है देखिए गाइस यहाँ पर स्कॉर्ट जो है टीशर्ट के उपर भी बहुत ही अच्छा लग रहा है आप किसी टॉप के उपर भी यूज कर सकते है देखिए बहुत ही बढ़िया और प्यारा लग रहा है देखिए इसके लिए मैंने एक साडी यूज किये उसमें ज़्यादा खर्चा करने की भी ज़रूद नहीं इलेस्टिक भी मैंने पूरा नहीं यूज किया देखिए तो पूराने चीजों में से आप बेस्ट यूज निकाल सकते है देखिए आपको मेरा यह आइडिया कैसे लगा प्लीज मुझे नीचे कमेंट्स करके बता देना I hope आपको आज का मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना शेयर करना और कमेंट्स करना और अगर आप मेरे चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राब करना मिलते ह में तब तब के लिए थेंक्स पूंग वाचिंग बाबाई